स्टार्ट करते हैं। होपफुली आप एकदम तैयार होंगे और दिल थाम के बैठिएगा क्योंकि आज का सेशन इंपॉर्टेंट होने वाला है। डरना नहीं है, छोड़ देना है कि मैथ्स है, जस्ट समझो ये पेडागॉजी है, बस मैथ्स के कॉन्टेक्स्ट में पेडागॉजी है। फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा एक बार, which of the following is the correct order according to Polya's problem solving model. Polya, George Polya से क्वेश्चन आता है, कई बार आया है। तो निम्नलिखित में से कौन सा पोलिया के समस्या समाधान मॉडल के अनुसार सही क्रम है? अब ये एकदम ऐसा क्वेश्चन है कि आपको या तो पता है या फिर आप थोड़ा सा दिमाग लगा के पहुंच सकते हैं। ऐसे तो सारे ही सवाल हैं कि आप कोशिश करें अगर तो आप पहुंच जाएंगे आंसर तक, एलिमिनेट करके। भाई एक क्वेश्चन होता है, चार डिस्ट्रैक्टर्स हैं, तीन डिस्ट्रैक्टर्स हैं, एक तो आंसर ही है आपका, तो उस आंसर तक आप पहुंच पाएंगे। ठीक है, बिल्कुल एनर्जी से पढ़ने की कोशिश करनी है, बिना ये सोचे कि कुछ आता है नहीं आता, आज से पहले पढ़ा है नहीं पढ़ा maths pedagogy. चलिए 54% लोग ए कह रहे हैं, समझते हैं ऑर्डर क्या है। ऑर्डर है जॉर्ज पोलिया के प्रॉब्लम सॉल्विंग मॉडल का क्या, तो एक तो ये याद रखना है, फोर स्टेप का इन्होंने प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड दिया है, यानी समस्या को समाधान करने के गणित में चार स्टेप दिए हैं। वो क्या हो सकते हैं, कॉमन सेंस भी लगाएंगे साथ साथ। अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम यानी समस्या आप पहचान पाए, आइडेंटिफिकेशन जो जनरल बाकी स्टेप्स में भी हम देखते हैं, यानी समझ पाए आप प्रॉब्लम को, बात तो ठीक लग रही है। फिर आता है डिवाइस अ प्लान, यानी अब आपके पास एक योजना हो, यानी पहले क्वेश्चन देखा, समझ में तो आई है क्या, इसमें करना क्या है, उसके लिए आप फिर योजना बनाते हैं। लुक बैक करेंगे, वापस से देखेंगे और फिर कैरी आउट करेंगे प्लान को। अब लुक बैक तो एक तरह से रिफ्लेक्शन या रीवैल्यूएशन हो गया, उसके बाद प्लान कैरी आउट करेंगे। प्लान तो यहीं कैरी आउट होना चाहिए था, जब आपने बनाया था उसके बाद प्लान कैरी आउट होना चाहिए था। तो कॉमन सेंस नहीं लगाई हमने, 64% लोग गलत उत्तर दे रहे हैं, ए कह रहे हैं। भाई अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम यहां भी है यहां भी है, चलो बाकी सबको तो हटा ही देते हैं कि पहले प्लान बनाएंगे, devise a plan, devise a plan, ये तो हो नहीं सकता क्योंकि पहले हम प्रॉब्लम को समझेंगे फिर प्लान बनाएंगे। तो ये दो ऑप्शन तो हमारे ऐसे ही हट गए कि पहले योजना क्यों तैयार कर लेंगे, पहले समझ समस्या को समझेंगे। तो यहां पर समस्या को समझना सेकंड नंबर पे था, जो कि कॉमन सेंसिकल बात है कि भैया ये सेकंड पे नहीं होना चाहिए, ये फर्स्ट पे होना चाहिए, चाहे प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने की बात हो प्रॉब्लम सॉल्विंग में, चाहे वो जानने की या समझने की बात हो। तो ये दो, दो ऑप्शन अपने आप एलिमिनेट हो जाते हैं अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा तब भी। ठीक है, अब बात आती है इन दोनों की, understand the problem, understand the problem, समस्या को समझना, समस्या को समझना पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप है डिवाइज अ प्लान, यानी प्लान को डिवाइज करना, योजना को तैयार करना। बात तो सही है, यहां पे भी यही है सेकंड में। थर्ड है कैरी आउट, इसमें है थर्ड लुक बैक, और यहां लिखा हुआ है कैरी आउट द प्लान, फिर लुक बैक। तो या क्या ये कॉमन सेंस नहीं है थोड़ा सा भी कि अगर हम इसको ध्यान से पढ़ लेते तो ये किसी को भी दुनिया में सबको पता होगा कि भैया कैरी आउट द प्लान जो है वो पहले आएगा, लुक बैक बाद में आएगा। पहले आप प्लान को करके तो देखेंगे, जो आपने प्लान बनाया है समस्या के समाधान के लिए उसको इंप्लीमेंट करके देखेंगे, उसके बाद लुक बैक करते हैं कि क्या ये सही हुआ या नहीं हुआ, फिर आप रिफ्लेक्शन डालते हैं उस समस्या पे या रीइवैल्यूएट करते हैं। तो बी ऑप्शन मच बेटर है क्योंकि समस्या को समझना यहां भी सही था, डिवाइज अ प्लान यहां भी सही था। आप एक योजना बनाएंगे, फिर उस प्लान को कैरी आउट करेंगे, यानी योजना को कार्यान्वित करेंगे, उसके बाद आप लुक बैक करेंगे। क्या करेंगे? लुक बैक करेंगे, यानी पुनः जांचना, ये हिंदी में यहाँ पे पुनः जांचना, हमारे टाइपिस्ट जी आजकल ज्यादा व्यस्त हैं वो नोट्स वगैरह के चक्कर में, तो मुझे लग रहा है नींद में टाइप कर रहे हैं, मैं उनको बोलूंगी ये क्योंकि कुछ मिस्टेक्स लगातार हो रही हैं, ठीक। या हो सकता है पेपर में भी ऐसा हो, क्योंकि कई बार गलती पेपर में ही होती है, और इस बार इन्होंने बहुत टाइपिंग मिस्टेक की है सीबीएसई वालों ने, ठीक है जी। तो B option is the right answer के पुनः जांचना। अब आप क्या करेंगे, लुक बैक करेंगे कि ये जो किया था वो सही था या नहीं था, है ना। चार साल बाद लुक बैक नहीं करना है कि वो रिलेशनशिप फेल हो गया आप लुक बैक कर रहे हैं, ठीक है ना। थोड़ा तभी लुक बैक कर लेना है जब आपने डिवाइस किया था एक प्लान, उसके बाद कैरी आउट किया और थोड़े दिन में समझ आ गया कि भैया लुक बैक कर लो, ठीक। तो पुनः जांच कर लेंगे, तो B option is the right answer. आगे बढ़ेंगे, ये सब मजाक की बातें हैं, इनको काल्पनिक समझें। ये है जॉर्ज पॉलिया का प्रॉब्लम सॉल्विंग मॉडल, है ना। जॉर्ज पॉलिया का प्रॉब्लम सॉल्विंग मेडल, मेडल नहीं है मॉडल है, ठीक। तो George Polya four step problem solving यानी समस्या समाधान का चार स्टेप का एक प्लान देते हैं, पोलियास प्रॉब्लम सॉल्विंग मॉडल देते हैं एक, हिंदी वालों के लिए भी यही है। इसका शॉर्ट फॉर्म अगर आप बनाना चाहें तो यूडीपीएल बना सकते हैं, जिसको हम निमोनिक कहते हैं, याद रखने की एक टेक्निक है, पीएल, ठीक। यूडीपीएल बोले तो अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम, सबसे पहले समस्या को समझना है, पहचानना, आइडेंटिफाई करना। सेकेंड स्टेप है हमारा मेक अ प्लान। आपके पास एक प्लान तो हो, आपने आइडेंटिफाई कर लिया, आप समस्या को सॉल्व करने के लिए एक प्लान होगा, है ना। वो देखा होगा आपने सीआईडी, पहले समस्या को समझने की कोशिश करते हैं जाके सीन में, है ना, फिर क्या करेंगे, एक प्लान होगा कि यार क्या करने हैं, क्या करना क्या है, फिर उस प्लान को कैरी आउट करोगे आप, ठीक। अब ये प्लान आपने कैरी आउट कर लिया, जैसे आप पेपर भी अगर आपके सामने एक समस्या की तरह है, तो कोई क्वेश्चन है मैथ्स का या पेपर ही है मान लीजिए, तो आपको पहले उस प्रॉब्लम को समझना है कि इसका क्या स्ट्रक्चर है, कैसे चीजें वर्क करेंगी, ये सब समझ के फिर आप एक प्लान तैयार करते हैं कि यार तीस दिन में ये ये पढ़ना है, नोट्स पढ़ लेने हैं lets learn से और प्रीवियस ईयर अच्छे से कर लेने हैं, आपने एक प्लान बनाया। अब इस प्लान को बनाने के बाद आप एक कैरी आउट करते हैं। कैरी आउट का मतलब क्या है, इंप्लीमेंट करते हैं, उस पर काम करेंगे, अप्लाई नहीं करेंगे तो जीरो हो गया प्लान। तो अब आप कैरी आउट द प्लान, आप इस प्लान को कैरी आउट करते हैं। फिर आता है फोर्थ ऑप्शन, जब आपने प्लान कैरी आउट किया तो आप क्या कर रहे हैं, मॉक टेस्ट देके देख रहे हैं और फिर लुक बैक कर रहे हैं कि क्या मेरे लिए स्ट्रेटजी काम की, जैसे मैंने पढ़ाई की काम की या नहीं की, कितने मार्क्स आ रहे हैं, क्या आसपास भी हूं या नहीं। ऐसा तो नहीं है कि मेरे नंबर आ रहे हैं पचास तो फिर तो फिर से इस चीज को दोबारा करने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है ना। ऐसा नहीं पेपर देने के बाद लुक बैक नहीं करेंगे, तो उस केस में भी हो सकता है कई बार ऐसी स्थिति भी आती है। तो अगर हम बात करें यूडीपीएल क्या है, understand the plan, U for understand the plan, D for devise a plan. ये मेक अ प्लान की जगह डिवाइस लिख देगा तो घबराना नहीं है, है ना, आपने घबराना नहीं है। फिर आता है P for plan, carry out the plan को हमने सी सिर्फ प्लान लिख लिया, पी फॉर, पी फॉर प्लान, क्योंकि डिवाइस अ प्लान को डी लिख लिया था। Look back at the solution यानी आपको अब रिफ्लेक्ट करना है, ठीक। क्लियर है ये बात? एक नंबर फ्री का नंबर है, यूडीपीएल से सिंपल याद रखना है, understand the problem, devise a plan, carry out the plan and look back. Clear है? अब इससे ज्यादा आसानी से और क्या लोगे, बच्चे की जान लोगे, है? रिवाइज करो उसको मल्टीपल टाइम्स, ठीक। कितना याद करें?
याद करते करते उम्र निकल रही है। सोनी समझने की कोशिश करो, याद अपने आप हो जाएगा, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करते हैं। कितने का तो कोई आंसर नहीं है ना। पिछले छह साल से मैं भी आपके सामने खड़ी हूँ और डिस्कशन चल रहा है, और अब तो ऐसे कुछ है भी नहीं कि मतलब कुछ ऐसा बाकी हो कि जिसके लिए कोई मजबूरी है, कुछ भी नहीं है। खुशी तो कुछ तो करोगे ना जीवन में, तो पढ़ लो यार। देखो, which one of the following is not true, question number two है, निम्नलिखित में से कौन सा गणित की अवधारणाओं की प्रकृति के बारे में सत्य नहीं है, यानी not true about the nature of concepts in mathematics, यानी गणित के कॉन्सेप्ट्स के बारे में कौन सी एक बात ठीक नहीं है कि गणित के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनकी प्रकृति कैसी है, नेचर ऑफ कॉन्सेप्ट्स कैसा है, इसके बारे में कौन सी एक बात सही नहीं है। ये नोट्स में मिलेगा आपको, नोट्स पे काम चल रहा है, ठीक है जी, बहुत ही बढ़िया। आपने बोला था कि टाइपिंग मिस्टेक बहुत होती है सीटेट के पेपर में, इसलिए क्वेश्चन का हिंदी इंग्लिश दोनों चेक कर लेना। मैम हर क्वेश्चन को हिंदी इंग्लिश में करके देखेंगे तो काफी वक्त, हर क्वेश्चन को क्यों करना है कंचन, है यही तो दिक्कत है हमारी, हम थोड़ा सा अपनी प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस, स्ट्रीट स्मार्टनेस नहीं लगाते सामने वाले की बात में, कॉन्टेक्स्ट में समझना होता है चीजों को। अगर आपको हल्की सी भी कंफ्यूजन लग रही है तो उस केस में आप चेक कर लोगे, हर क्वेश्चन चेक करोगे फिर चेक ही करते रह जाओगे, आपको वहां पे चेक करने के नंबर तो मिलेंगे नहीं, है ना। ऑफकोर्स हर हर क्वेश्चन को चेक नहीं करना, और उसमें भी अगर आप इंग्लिश मीडियम वाले हो तो आपको ज्यादातर क्वेश्चन हिंदी में देखने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि इंग्लिश को ही फाइनल माना जाता है, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं है। बी कह रहे हैं थर्टी एट परसेंट लोग, यानी बी जो है वो गलत बात है, यही गड़बड़ हो गई। ये बेसिक कुछ कुछ कॉन्सेप्ट हैं, नोट्स में सब लिख दिए जाएंगे। अगर हम बात करें नेचर ऑफ मैथमेटिक्स की, ये अपने आप में एक टॉपिक है। अगर आपने अपने टीचिंग ट्रेनिंग में, बीएड में, डीएलएड में, बीटीसी में पढ़ा हो या फिर पेडागॉजी की किसी किताब में पढ़ा हो, abstraction in nature, mathematics abstract होता है अपने नेचर में, अमूर्त होता है, जिसको हम मूर्त संप्रत्तियों को बना करके या टीचिंग लर्निंग मटेरियल ऐसा यूज करते हैं जो मूर्त हो, कॉन्क्रीट हो, कि भाई एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, मान लीजिए कोई, मान लीजिए कि एक एंगल है, है ना, अब उसके लिए कॉन्क्रीट चीजों का प्रयोग किया जाता है, या तो चार्ट वार्ट बनाया जाएगा, डायग्राम बनाया जाएगा, या कुछ एक ऐसी सामग्री प्रयोग की जाएगी जो कॉन्क्रीट हो, क्योंकि ये अवधारणाएं अमूर्त हैं, एब्स्ट्रैक्ट हैं, इनको आप हाथ में लेके नहीं घूम सकते, दिमाग में होती हैं। हायरार्किकल इन नेचर बिल्कुल फैक्चुअल बात है कि ये भी गणित की अवधारणाओं का एक क्या है, कॉन्सेप्ट है या नेचर है कि ये हायरार्किकल होती हैं, श्रेणीबद्ध होती हैं, जिसको एनसीएफ कहता है taller tall shape of mathematics, के एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं, एक दूसरे से जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाते हैं कॉम्प्लेक्स होती जाती हैं, और जो पीछे वाली चीज है, पीछे वाली जो चीज है वो इसमें ऑलरेडी इंक्लूडेड होगी। जैसे आप सिक्स्थ क्लास में जो चैप्टर मान लीजिए सेम चैप्टर पढ़ रहे हैं, ज्योमेट्री है जो भी चैप्टर है, और उस केस में आप या अलजेब्रा पढ़ रहे हैं, अगर आप बेसिक इक्वेशन आप जान रहे हैं, तो उसमें वो कॉम्प्लेक्सिटी का लेवल नेक्स्ट क्लास में और बढ़ जाएगा। तो हायरार्की का मतलब होता है सिंपल टू कॉम्प्लेक्स जाना, जो कि सही बात है। लॉजिकल इन नेचर बिल्कुल तर्क संगत एक विषय है, लॉजिकल नेचर का विषय है बिल्कुल, चाहे वो रीजनिंग हो, मैथ्स हो, साइंस हो। कॉन्क्रीट इन नेचर, ये बात गलत है। मैथमेटिक्स का जो नेचर है वो अपने आप में कॉन्क्रीट नहीं है, आपको मूर्त सामग्री के थ्रू टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स का सहारा लेकर के इसको मूर्त संप्रत्तियों के रूप में समझाना पड़ता है, जो कि एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स होते हैं। तो ये अपने आप में कॉन्क्रीट नहीं है।
ये अपने आप में एब्स्ट्रैक्ट है, इसका जो नेचर है कॉन्क्रीट हम बनाते हैं। ठीक है जी। शिवानी कह रही मुझे लगता है मैम मेरे अगर सीडीपी नहीं होते तो मेरी सीडीपी का क्या होता अगर आप नहीं होते। अच्छा एक क्वेश्चन है, सजेस्टोपीडिया का क्या मतलब होता है पेडागॉजी में? डी सजेस्ट कुछ तो गड़बड़ है। एक बार शिवानी ये मैं समझ नहीं पा रही हूँ कि आप एग्जैक्टली क्या पूछ रहे हो, या तो कमेंट में पूछ लेना या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लो, एक बार देख लेंगे कि आप एग्जैक्टली क्या पूछ रहे हैं। ठीक है शिवानी, चलिए आइएगा, क्योंकि सीटेट में तो आई थिंक मैंने नहीं देखा इस तरह का कुछ, या हो सकता है कि समझने में दिक्कत हो अभी। देखिएगा तो आंसर क्या हुआ, डी। अभी भी 35% लोग बी पे अटके हुए हैं, क्या करें हम आपका है। तो सिंपल बात है, कौन सी बात सही नहीं है, कॉन्क्रीट नहीं है ये नेचर में। ये तीन चीजें आपने मैथमेटिक्स के नेचर के बारे में सीख ली, अगर ऐसे पढ़ेंगे तो काम बन जाएगा। भाई आपने यहाँ एक चीज सीखी कि क्या नेचर में नहीं है, बाकी की तीन चीजें सीखी कि सीखी कि ये नेचर में है कि गणित की प्रकृति अमूर्त है, श्रेणीबद्ध होती है चीजें, एक दूसरे से स्पाइरल में होती है, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स जाती है, तर्क संगत होता है। ये तीन बातें आपने सीखी और एक बात आपको पता लगी। तो ऐसे पढ़ेंगे तो अगली बार अगर ऑप्शन में नॉट हटा के किसी इन तीनों में से किसी एक ऑप्शन को देगा जो सही होगा। इजी है, इजी पीजी लेमन स्क्वीजी। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, हंसना नहीं है बैठ के। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री जवाब दीजिएगा। बहुत ही बढ़िया। I am Rajat from Soron. Ma'am आप एक मीटअप सेशन रख लीजिए हमारे यहाँ कासगंज में। रखेंगे रजत, अभी देश भर घूमने का समय आएगा, अभी थोड़ा सा मैं व्यस्त हूँ, तब जहां जहां जाया करेंगे वहां वहां आपसे मिल लिया करेंगे। ठीक है जी। अभी तो दिल्ली में ऑफलाइन क्लास रखेंगे, चुपचाप से पढ़ने आ जाओ, है ना। देखो एक बार क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहे हैं 43% लोग ए ऑप्शन समझते हैं। After teaching place value of numbers, डरना नहीं है आपने, घबराना नहीं है, इसको मैथ्स नहीं समझना है, ये बस आपकी पेडागॉजी है, ये मान के चलो, ठीक है। After teaching place value of numbers, यानी अगर हम संख्याओं का स्थानीय मान देखें, एक फेस वैल्यू होती है और एक प्लेस वैल्यू होती है, है ना। अब इतना तो हमें बेसिक पता ही होना चाहिए, नहीं भी पता है तो चलो बताएंगे कि कैसे कर सकते हो। मान लीजिए ये टू और थ्री लिखे हुए हैं, फेस वैल्यू आपको पता है थ्री की थ्री ही होगी, है ना। प्लेस वैल्यू की बात करेंगे तो आप वंस, टेंस और हंड्रेड्स में काउंट करने लगते हैं। तो जब आप प्लेस वैल्यू सीख रहे हैं, जिसको इकाई दहाई सैकड़ा कहते हैं, वो प्लेस वैल्यू हो गया। टेक टू डिजिट्स, दो डिजिट्स आपको लेनी है, और वो डिजिट्स कौन सी हैं, दो नंबर लेने हैं थ्री एंड फाइव से three and five. Make four digit numbers using both the digits equal number of times, यानी आपको चार डिजिट का नंबर बनाना है दो संख्याओं से जो है थ्री एंड फाइव, ठीक है जी, थ्री एंड फाइव, इनसे चार डिजिट का नंबर बनाना है जिसमें इक्वली दोनों संख्याएं यूज हुई हो, यानी तीन और पांच इक्वली यूज हुए हो। देखिएगा, इज योर आंसर यूनिक, क्या तुम्हारा आंसर यूनिक है, बच्चों को कहा गया। अब कहानी यहां अटकी हुई है, अगर आपको ऊपर की कहानी नहीं समझ में आई तो ये पढ़िए, which of the following statements is correct for the above context, जिस संदर्भ में ये बात हो रही है कौन सा एक स्टेटमेंट सही है। पहला ऑप्शन है वो।
देखिएगा, अगर हम बात कर रहे हैं तो फर्स्ट ऑप्शन है it is an open ended question and gives opportunities to students to analyse and critique each others responses. यानी यह एक खुले सिरे वाला प्रश्न है, मुक्त उत्तर वाला प्रश्न है और छात्रों को आपस में एक दूसरे के उत्तरों का विश्लेषण और आलोचना करने का अवसर प्रदान करता है। बात तो सही है। बी ऑप्शन है it is an example of close ended. देखो ये क्लोज एंडेड नहीं हो सकता। क्लोज एंडेड में क्या होता है, येस और नो, एक सही आंसर होता है क्लोज एंडेड में। जैसे एमसीक्यूज क्या है, क्लोज एंडेड है, चार में से एक ही उत्तर सही होगा जो आपको एक नंबर दिलवा दे। ठीक है, तो क्लोज एंडेड में भाई दो और दो कितने होते हैं, चार होते हैं, ये क्लोज एंडेड है। टू इंटू टू कितना होगा, फोर होगा। टू थ्री जा कितना होगा, सिक्स होगा। ये क्लोज एंडेड है, इसमें आप कुछ कर नहीं सकते, वो होगा ही। ठीक, तो ये क्लोज एंडेड में एक सही उत्तर होगा, जैसे fill in the blank, MCQs या फिर मैच द फॉलोइंग, ये सब क्लोज एंडेड है। ठीक, फिर आता है C option, multiple responses to a question should be discouraged. यानी यदि आप एक गणित में अनेक उत्तर देने वाले प्रश्नों को हतोत्साहित करेंगे, जबकि हमें मल्टीपल पर्सपेक्टिव्स को बढ़ावा देना है, रट्टे थोड़ी लगवाने हैं एक उत्तर के, तो ये तो बात गलत हो गई दोनों ही। It is an example of contextual question. कौन से संदर्भ की बात हो रही है सरकार, कौन सा संदर्भ है यहाँ, कोई ऐसा स्थिति दी है, कोई रियल लाइफ सिचुएशन दी है, कॉन्टेक्स्ट की तो कोई बात नहीं है। ठीक, तो एक ही उत्तर यहां सही लग रहा है, उसको भी समझेंगे। It is an open ended question and gives opportunities to students to analyse and critique each others responses. यह एक मुक्त उत्तर वाला प्रश्न है और छात्रों को आपस में एक दूसरे के उत्तरों का विश्लेषण और आलोचना करने का अवसर प्रदान करता है। क्यों, सिंपली देख लेते हैं एक बार। अगर हम बात करें टू और थ्री दिया, कितना नंबर है, थ्री और फाइव। थ्री और फाइव से फोर डिजिट नंबर हमको बनाना है, फोर डिजिट नंबर आपको बनाना है थ्री और फाइव का प्रयोग करके। ठीक है जी, अब थ्री और फाइव का प्रयोग करें इक्वल नंबर ऑफ टाइम्स, दोनों बराबर के यूज होने चाहिए। एक तो आ गया थ्री फाइव थ्री फाइव, है ना, और क्या आ सकता है five five three five, five five three three, इसी तरह से इनको। और ये ओपन एंडेड हो गया, कोई इसका एक आंसर नहीं है, अलग अलग बच्चे अलग अलग इसकी प्रोबेबिलिटी बनाएंगे और फिर कहेंगे तेरा गलत है या तूने ऐसे नहीं, इसको तो ऐसे भी कर सकते थे, तो क्रिटिक भी कर पाएंगे एक दूसरे को। तो ये क्या हुआ, इसकी बहुत सारी प्रोबेबिलिटी हो जाएंगी, कैसे भी खेलते रहो उसके साथ। तो ये क्या हुआ, ये ओपन एंडेड हुआ, इसका कोई एक सही उत्तर नहीं है, बच्चों को इस पर चर्चा करने का मौका मिलेगा। A option is the right answer over here. आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर, लेंदी हो सकता है क्वेश्चन, घबराना अगेन नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर पढ़िएगा और बताइएगा एक बार। हम्म, पूछिए मैडम। <clears throat> फोन नहीं दे सकते आपको, चार्ज हो रहा है। <clears throat> ओ गॉड, लो जाओ, क्या याद रखोगी, बहुत बड़ा दिल है। लो देखिएगा, फटाफट से बताओ और जवाब दो, पढ़ो एक बार।
आ, कह रही हैं शिवानी कि डिसजेस्टोपीडिया मेथड क्या होता है इंग्लिश पेडागॉजी में, PYQ के एक क्वेश्चन में ये वर्ड मिला है। Thank you Shivani. अगर ये एग्जैक्ट वर्ड यही है तो मुझे भी देखना पड़ेगा, क्योंकि ये मुझे भी नहीं पता, मैं भी पहली बार देख रही हूँ कि डिसजेस्टोपीडिया क्या है। अगर ऑप्शंस होते तो शायद मैं कुछ अपने दिमाग का इस्तेमाल प्रीवियस नॉलेज का कर पाती, तो ये मुझे भी नहीं पता। और इंग्लिश पेडागॉजी वैसे भी मतलब जितनी हम cdp डील करते हैं, जितनी एक्सपर्टीज cdp में है, शायद उतनी इंग्लिश पेडागॉजी में ना हो, बट ये फिर भी संभव है ये सब कुछ पता हो किसी को भी, ये पॉसिबल नहीं है। तो उस केस में हम क्या करेंगे, इस पर चर्चा कर लेंगे। ये वर्ड निशा कहीं नोट कर लेना और देख लेंगे एक बार, है ना। और बताओ इंग्लिश पेडागॉजी में इस बार ही आया है कि होगा कुछ मतलब रिप्लेसमेंट जैसा कि वर्ड को आप रिप्लेस कर सकते हो, ऑप्शंस होंगे आपके पास, मतलब मैं इसको देख के इतना ही आइडिया लगा पा रही हूँ, बाकी चर्चा करेंगे अगली क्लास में। देखिएगा अभी Maths Pedagogy पे आ जाते हैं, इंग्लिश को छोड़ देते हैं। देखिए अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर कितना है ये, मिस सोनाली। मिस सोनाली क्या है, खुद भी सर्च कर लिया करो, थोड़ा कुछ मेहनत कर लिया करो। Miss Sonali a class one mathematics teacher gives the following activities to her learners, यानी कक्षा एक की गणित की अध्यापिका सुश्री सोनाली ने अपने अधिगमकर्ताओं को निम्नलिखित क्रियाकलाप दी, एक्टिविटीज दी। ये फोर एक्टिविटीज हैं, पढ़िएगा। पहला है sorting shells, stones, tokens of different size and colour, यानी भिन्न आकार और रंगों वाली सीपियां, कंकड़ पत्थर, टोकन, प्रतीकों को वर्गीकृत करना, इकट्ठा करना। मतलब मान लीजिए आपको एक स्क्वायर शेप का कुछ मिला है, एक सर्कल का बॉटल का कैप है, तो वो सब आपने इकट्ठे किए हुए हैं अलग अलग शेप और साइज में। बात तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या है, ये एक एक्टिविटी है जो एक टीचर ने दी है बच्चों को क्लास वन के लिए। छोटे बच्चे हैं, उनको कॉन्क्रीट मटेरियल से ही सिखाएंगे हम, ठीक बात है। अब हम बात कर रहे हैं बी ऑप्शन की, arranging different sticks in a bundle according to their lengths, यानी आप डिफरेंट स्टिक्स को, छड़ियों को, मान लीजिए जैसे ये पेन ही है अभी मेरे सामने, तो उसमें आप क्या कर रहे हैं, इनकी लेंथ या हाइट के हिसाब से इकट्ठा करा रहे हैं बच्चों को। ठीक बात है, कॉन्क्रीट मटेरियल से सिखा रहे हैं, ये भी एक एक्टिव रहेगा बच्चा, यहाँ सक्रिय रहेगा। वो बच्चा सक्रिय रहना यानी बच्चे का एक्टिव होना हर सब्जेक्ट की पेडागॉजी में बराबर से लागू होता है। फिर आता है C option, collecting sticks, feathers, leaves from their surroundings and tie them in groups, यानी बच्चे स्टिक्स जो भी आसपास छोटी मोटी लकड़ियां मिल रही हैं उनको, पंख मिल रहे हैं, लीव्स मिल रहे हैं, उनको कलेक्ट कर रहे हैं, जिससे कि उनको आइडिया लगेगा, नंबर सेंस डेवलप होगा, कहीं ना कहीं ऐसी बात हो रही होगी। फिर आता है D option, threading the beads to form a garland for counting, यानी मोतियों को धागे में पिरोकर गणना के लिए माला बनाना, कि वो मोती पिरो रहे हैं एक एक धागे में, ठीक है, गणना सीख पा रहे होंगे। These type of activities are, पहला ऑप्शन है done in primary classes for leisure, यानी मौज मस्ती के लिए की जाती हैं। मौज मस्ती तो इंक्लूडेड होती है, उद्देश्य मौज मस्ती नहीं होता है ना, मौज मस्ती बीच में होनी चाहिए क्लास के, ठीक है, तो ऐसा नहीं है।
Waste of time, waste of time क्यों होगा भाई, टाइम पास क्यों करेगा teacher? Should focus on solving problems given in the text book. तो सिर्फ किताब से पढ़ाए, तो ये मैं आपको हिंदी पेडागॉजी के नोट्स में भी कहा है, इंग्लिश पेडागॉजी के नोट्स में भी कहा है, text book one of the resources है, एकमात्र रिसोर्स नहीं है, ठीक। Only done in pre primary hence an irrelevant activity in class 1, यानी सिर्फ प्री प्राइमरी में होनी चाहिए, क्लास 1 में क्यों हो रही है? इसको तो नर्सरी में कराना था, एलकेजी में कराना था। ये भी वाहियात बात हो गई क्योंकि आप इसी प्राइमरी लेवल 1 पे ही नंबर कॉन्सेप्ट वगैरह उनको सिखा रहे होते हैं। अब आता है D option, useful for assessing children's readiness to introduce important concepts like numbers, counting in arithmetic. ये बात सुंदर लग रही है, फिर भी देखते हैं उसका क्या अनुवाद होगा हिंदी में। अंक गणित में महत्वपूर्ण अवधारणाएं जैसे संख्या, गणना का परिचय देने के लिए बच्चों की तत्परता के लिए आकलन में सहायक। आपको याद है थॉर्नडाइक, एडवर्ड ली थॉर्नडाइक, जिनके 3 प्राइमरी लॉज हैं। रेडीनेस फॉर लर्निंग, यानी बच्चे का तैयार होना बहुत जरूरी है। इसमें रेडीनेस कॉग्निटिव रेडीनेस भी होती है, जिसकी बात पियाजे करते हैं कि वो मैच्योर है उतना या नहीं, और दूसरी रेडीनेस है वो तैयार है, अपने माहौल उसे ऐसा मिला है कि वो सीखने के लिए तत्पर है। अगर आप मान लीजिए लाइफ में बैठे हैं और सीखने के लिए तत्पर नहीं है तो आप कुछ भी कर लीजिए नहीं सिखा पाएंगे। मतलब वो कहा जाता है ना कि घोड़े को आप तालाब तक तो ले जा सकते हो बट पानी नहीं पिला सकते, ठीक है ना। तो उसके लिए उसको तैयार होना बहुत जरूरी है। तो ये जरूरी है कि हम बच्चों को सिखाने के लिए ऐसे कॉन्सेप्ट्स, नंबर काउंटिंग वगैरह को सिखाने के लिए क्या कर रहे हैं, ये एक्टिविटीज करा रहे हैं कि ये।